हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में फिर से स्वागत करता हूं। हम लोगों ने शिक्षक भर्ती और सहायक शिक्षक के लिए एक विशेष सीरीज चालू की थी, जिसमें हम लोग आपका बाल विकास, CDP और पेडागॉजी का सेक्शन कंप्लीट कर रहे थे। पेपर से पहले इसको कंप्लीट कर देंगे। देखिए, हम लोगों ने इसमें अधिगम का जो चैप्टर है वो समाप्त कर लिया था। अब थोड़ा सा हम लोग सिलेबस से गौर करते हैं, चर्चा करते हैं कि अब हमको उसमें आगे क्या पढ़ना है। पॉइंट टू पॉइंट सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे हम लोग, साथ में क्वेश्चन भी करते रहेंगे। तो देखिए, अगर आप सिलेबस देखें तो एक आता है sahayak sikshak, एक आपका सहायक शिक्षक पद हेतु है और एक आपका शिक्षक पद हेतु सिलेबस दिया हुआ है। उसमें अगर आप देखें तो देखिए, बाल विकास पहला लिखा, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र तीस नंबर का आएगा और इसमें भी बाल विकास और शिक्षा शास्त्र आपका तीस नंबर का आएगा। तो यही सेक्शन हम कवर कर रहे हैं। और साथ साथ देखिए, इसमें हम लोग सेक्शन कौन सा कवर कर रहे हैं, कौन सा टॉपिक आज आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, तो ध्यान दीजिएगा, ये दोनों में इंपॉर्टेंट है और कॉमन है। देखिए, सबसे पहले शिक्षक पद अगर देखें तो बाल विकास का जो टॉपिक है, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का, हाँ देखिए, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के साथ में बच्चे का विकास उच्च प्राथमिक स्तर यानी मिडिल स्कूल की बात की जा रही है, शिक्षक भर्ती के लिए है तो है ना मिडिल स्कूल। इसमें देखिए, सबसे पहला है आपका बच्चे का विकास, विकास की अवधारणा एवं उसको सीखने के संबंध में बच्चों के विकास सिद्धांत, वंशानुक्रम और वातावरण का प्रभाव, बुद्धिता के सृजन का समायोजन और परीक्षण है बहुत। देखो, यहाँ तक हम लोग अभी कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अगला जो हमारा आज का जो टॉपिक है ये यहाँ से स्टार्ट होगा, ये वाला पहला यूनिट इकाई वन, विकास की अवधारणा एवं उसका सीखने के संबंध में बच्चों का आपका समायोजन वगैरह को पढ़ेंगे, ये आपका हो गया। इसके बाद जो अगला जो टॉपिक है आपका बुद्धि से संबंधित है और उसके बाद हम लोग देखेंगे समावेशी शिक्षा यानी आपका आ, आपका सीसीई जो मॉडल होता है उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे। इसके बाद देखें थोड़ा सा इकाई तीन में सीखना और शिक्षा शास्त्र है। इसके बाद अगर सहायक शिक्षक की बात करें, सहायक शिक्षक में बाल विकास वाला चैप्टर में देखिए सीधा सीधा बाल विकास का परिचय है और बाल विकास के परिचय में आपका विकास की अवधारणा, विकास अवस्थाएं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, संज्ञानात्मक संज्ञानात्मक अवस्था, आपका सामाजिक जीवन कैसा होता है, उनका आपका आ, आपका मनोवैज्ञानिक जीवन कैसा होता है, कैसे कैसे हम लोग बाल बच्चों को पढ़ेंगे, ये हम लोग इसमें इकाई एक में देखना है। तो ये बहुत बड़ा सेक्शन है, ये पूरा सेक्शन आज की टॉपिक, ये जो पहला यूनिट इसका है और पहला यूनिट उसका है, उसमें एक कॉमन सिलेबस आएगा बाल विकास, ठीक। उसके बाद देखिए तो इसमें हम लोग अब चालू करेंगे बाल विकास को, ओके। तो बाल विकास जो है वो हमारे सहायक शिक्षक और शिक्षक दोनों में कॉमन है और इसी को हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहला जो जो अधिगम वाला चैप्टर था इसमें अंतर्निहित था, इससे प्रश्न आते थे तो मैंने पहले उसको करवा दिया क्योंकि अधिगम के बाद ही हमको ये पढ़ना चाहिए। चलिए देखते हैं, सबसे पहला क्या है बाल विकास यानी चाइल्ड डेवलपमेंट। ये इसके में सबसे पहले अवधारणा और विकास को हम लोग अच्छे से समझेंगे, ठीक है। काफ़ी बड़ा चैप्टर भी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो देखो, गर्भावस्था से लेकर गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था का अध्ययन करना ही बाल विकास कहलाता है। बाल विकास क्या है? तो जब हम गर्भावस्था, जब बच्चा पेट में होता है वहां से लेकर और किशोरावस्था तक का अध्ययन करेंगे उसको हम लोग कहेंगे, क्या कहेंगे, बाल विकास कहेंगे। क्योंकि देखिए उसके बाद जो है बच्चा प्रौढ़ावस्था में आ जाता है, फिर वो खुद अपनी समझ सूझ के अनुसार काम करने लगता है।
मगर प्रौढ़ावस्था में आने से पहले तक का जो विकास है उसको हम बाल्यावस्था में काउंट करते हैं। तो गर्भावस्था से लेकर कहाँ तक का आपका किशोरावस्था तक का जो काउंट, आपका जो काउंटिंग है वो हमारा बाल विकास कहलाएगा। उसके बाद देखें तो कौन इसमें क्या क्या हम लोग को पढ़ना है, तो पहले गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था जो है, जनरली अठारह जो साल है, अठारह साल तक किशोरावस्था होती है, उसके बाद जो चालू होता है उसका प्रौढ़ावस्था हो जाता है। तो अठारह साल तक का हमको अध्ययन करना है, ये हमारा, ठीक है। याद रखिएगा गर्भावस्था क्यों अध्ययन करना है, क्योंकि एज अ टीचर आपको पता होना चाहिए कि बाल बालक कहाँ से स्टार्ट हुआ और कहाँ तक हमको पढ़ाना है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये गर्भावस्था से लेकर हमको कहाँ तक पढ़ना है, किशोरावस्था तक। बर्क जो है, बर्क, ये बर्क ने बाल विकास को परिभाषित किया था सबसे पहले। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ आज बाल विकास का जो टॉपिक, इसको परिभाषित करने वाले जो आपके मनोवैज्ञानिक हैं, जो आपके शिक्षा शास्त्री हैं, उनका नाम है बर्क, ठीक है। बर्क जी ने क्या किया था, बाल विकास को परिभाषित किया था और पेस्टोलॉजी ने सर्वप्रथम अपने बालक के ऊपर ही अध्ययन कर लिया, ठीक है। अपने बालक को ही ऑब्जर्व किया कि ये बालक कैसे रिएक्ट करता है, कैसे व्यवहार करता है। साढ़े तीन साल का लड़का था बेचारा, और एक बुक लिख दी उन्होंने बेबी बायोग्राफी, ठीक है, उसी अपने लड़के के ऊपर। तो बेबी बायोग्राफी में कर, बुक लिखकर इन्होंने एक अपने बालक के ऊपर अध्ययन किया था, इसीलिए इनको इनके ये पुस्तक जो है मनोविज्ञान, आपका बाल मनोविज्ञान का प्रथम अध्ययन कहा जाता है और इनको बाल प्रथम बाल मनोवैज्ञानिक कहा जाता। याद रखिएगा क्या बोल रहे हैं, पेस्टॉल जो पेस्टोलॉजी है, इन्होंने क्या किया था, पहला अध्ययन किया था बाल विकास के लिए, अपने बच्चे पे ही किया, बुक भी लिखी, कौन सा लिखी, तो बेबी बायोग्राफी उनकी बुक का नाम है, याद रखिएगा बेबी बायोग्राफी। और बेबी बायोग्राफी में उन्होंने क्या किया, इस पुस्तक में बाल मनोविज्ञान का अध्ययन करते, पहला अध्ययन करते, इसलिए प्रथम बाल मनोवैज्ञानिक कहलाते हैं, याद रहेगा पेस्टोलॉजी, ठीक है। उसके बाद स्टेनली हॉल प्रश्नावली का निर्माण करवाया, क्रमबद्ध अध्ययन किया और इसलिए इसको क्या बोलते हैं, बाल वैज्ञानिक कह के जनक कहलाते हैं, याद रखिएगा। ये प्रथम बाल मनोवैज्ञानिक कहलाएंगे और बाल मनोवैज्ञानिक के जनक, जनक कौन कहलाएंगे, स्टेनली हॉल। और ये कहाँ से थे, तो अमेरिका से थे। तो बेसिक कुछ बातें आपको याद रखनी है। ये जो बाल विकास है गर्भावस्था से चालू होता है, कहाँ तक, आपका किशोरावस्था तक का अध्ययन क्या है, बाल विकास है। सबसे पहले ये शब्द जिसने को किसने दिया, परिभाषित किसने किया, बर्क ने किया। सबसे पहले अध्ययन किसने किया है, तो पेस्टोलॉजी ने किया है। और जनक किसे कहा जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा उपयोग करेंगे स्टेनली हॉल, तो याद रखिएगा स्टेनली हॉल का क्या कहते हैं, इसका जनक कहते हैं, प्रथम आपका बाल मनोविज्ञान के जनक के रूप में जाने जाते हैं। आगे बढ़े, इसके बाद देखिए तो Crow and Crow, Crow and Crow बहुत फेमस है, आप लोग जब बीएड किए होंगे तो इनका नाम बार बार आता होगा, Crow and Crow and Jean पियाजे वगैरह, ठीक। तो याद रखिए क्रो बोलते हैं कि बीसवीं शताब्दी जो है बालकों की अवस्था है, बीसवीं बीसवीं शताब्दी बालकों, यानी जो बीसवीं शताब्दी है पूरे बालक लोग हैं और यही लोग जो हैं वो चमत्कार करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा ये बीसवीं शताब्दी किसकी है, बालकों की है, किसका वक्तव्य है, और क्रो एंड क्रो का है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग बाल विकास में, बाल विकास में दो चीजें होती हैं, ठीक है। एक होता है आपका विकास और एक होता है अभिवृद्धि, ठीक। अभिवृद्धि और विकास, तो अभिवृद्धि क्या होती है और विकास क्या होता है, ग्रोथ क्या होता है और डेवलपमेंट क्या होता है, उसको हमको आज समझना है, ठीक है। क्योंकि लिखा हुआ है बाल विकास, तो मैंने बताया बालक कौन होगा, बाल क्या होगा, तो इसे आपका गर्भावस्था से लेकर जो है आपका किशोरावस्था तक का बालक कहलाएगा। और उसका विकास देखना है, विकास क्या होता है, अभिवृद्धि क्या होती है, तो इस पर आज हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए सबसे पहले अभिवृद्धि और विकास, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे देखेंगे। देखिए कोशिकाओं में वृद्धि, शारीरिक पक्ष अगर बढ़ रहा है तो जैसे कि लंबाई, चौड़ाई, भार, उसका इससे अगर संबंधित है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, निश्चित समय, निश्चित समय में होता है, उसको हम लोग अभिवृद्धि कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? अभिवृद्धि, अभिवृद्धि, अभिवृद्धि क्या है? तो अगर, अगर आपकी लंबाई, चौड़ाई, शारीरिक परिवर्तन हो रहा है, उसको हम लोग अभिवृद्धि कहते हैं। ये एक शारीरिक पक्ष है, एक पक्षी होता है, एक सीमा तक होगा, है ना, एक ही समय तक आप लंबे होगे, बड़े होगे। तो याद रखिए अभिव्यक्ति, अभिवृद्धि जो है, अभिवृद्धि ग्रोथ जो है, ये एक संकुचित शब्द है जिसमें शारीरिक परिवर्तन आते हैं। शारीरिक परिवर्तन कहने का मतलब है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, ठीक है, मोटाई, इसमें अगर वृद्धि हो रहा है तो क्या होगा आपका, क्या होगा, अभिवृद्धि कहलाएगा। विकास चूंकि ये व्यापक शब्द है, व्यापक, ठीक है। विकास क्या होता है, कार्य क्षमता को दर्शाता है, जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता है। विकास देखिए, विकास समझ लीजिए थोड़ा सा, विकास सारे आपके सारे चीजों का विकास, यानी अब इसके अंदर अभिवृद्धि भी आ जाएगा, आपके संज्ञानात्मक विकास भी आ जाएगा, ठीक है, आपका भावनात्मक विकास भी आ जाएगा, ठीक है, आप संवेगात्मक विकास भी आ जाएगा, सभी प्रकार के विकास, सभी प्रकार का डेवलपमेंट ही क्या कहलाएगा आपका, विकास कहलाएगा, ठीक है। ये आपका कैसा है, जन्म से लेकर, देख बोलते हैं ना कि कोई भी व्यक्ति शुरू से लेकर आखिरी तक सीखता है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, तो वही वाला है विकास, ठीक है। विकास क्या है, जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली एक प्रक्रिया है। मगर ग्रोथ क्या है, ये लिमिटेड है, ठीक है, याद रखिएगा जो, जो ग्रोथ है वो क्या होती है, ये लिमिटेड है, एक समय के बाद ये रुक जाती है। उसका पक्ष शारीरिक होता है, इसका पक्ष शारीरिक नहीं होता है, ये कार्यात्मक होता है। देखिए जैसे संवेगात्मक विकास होता है, नैतिक विकास होगा, शारीरिक विकास भी इसमें शामिल है ना। मतलब ऐसा कीजिए, एक बॉल है, इस बॉल में क्या हो जाएगा आपका, अभिवृद्धि आ जाएगा, ठीक है, और ये पूरा बॉल क्या है आपका, विकास को दर्शाता है। तो विकास जो है व्यापक शब्द है, विकास में एक जो, जो अभिवृद्धि है अंतर्निहित है, पूरक है इसके, इससे छोटा रूप होता है अभिवृद्धि, और विकास व्यापक रूप में हम ले सकते हैं। ओके, जैसे मान लीजिए कोई, कोई बच्चा शारीरिक रूप से बढ़ रहा है, ठीक, तो उसको हम लोग अभिवृद्धि कर दिए, और साथ साथ मान लीजिए पढ़ाई में भी वो तेज है, उसके बाद उसका अन्य एक्टिविटी में भी तेज है, खेलना भी अच्छा जान रहा है, खाना भी अच्छा बना ले रहा है, तो हम क्या कहते हैं उसका विकास हर क्षेत्र में हो रहा है, तो वो उस सबको एक साथ काउंट करोगे तो हम लोग विकास कहेंगे। ओके, तो याद रखिए विकास जो है व्यापक शब्द होता है। थोड़ा सा और चर्चा करते हैं। देखिए देखिए यह मात्रात्मक और संख्यात्मक दोनों हो सकता है, यानी मात्रा में भी काउंट कर सकते हो और संख्या में भी काउंट कर सकते हो, ठीक है। तो विकास जो होता है मात्रात्मक और संख्यात्मक, यानी मात्रा में भी काउंट कर सकते हैं उसको, संख्या में भी कर सकते हैं। साथ साथ आपका ये व्यापक शब्द है, जैसे बताया विकास में अभिवृद्धि निहित होती है, अभिवृद्धि विकास का एक पूरक है, यानी आश्रित है, ठीक है। अभिवृद्धि जो है छोटा रूप है आपका विकास का। इसके बाद देखिए अभिवृद्धि और विकास में प्रमुख नियम क्या होते हैं, नियम देख लीजिए, इन दोनों का क्या नियम है।
विकास और अभिवृद्धि में कैसे होता है, इसका मुख्य मुख्य नियम क्या है? तो देखो सबसे पहला है निरंतरता का नियम, निरंतरता या सततता का नियम। निरंतरता कहने का मतलब हुआ ये अभिवृद्धि या विकास, ये निरंतर चलने वाली, विकास जो है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया, निरंतर चलने वाली मतलब कंटिन्यूअस चलेगी, ठीक है, रुकेगी नहीं। तो निरंतरता का नियम इनमें फॉलो होता है। छोटा बच्चा धीरे धीरे क्या होगा, बड़ा होगा और निरंतर होगा, ठीक है। तो निरंतरता का नियम इसमें फॉलो होता है, पहली बात। व्यक्तिगता का नियम होता है। व्यक्तिगता कहने का मतलब है प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग अलग होगा, व्यक्ति का होगा व्यक्तिगता, ठीक है। कैसे होगा? प्रत्येक व्यक्ति में होगा, प्रत्येक व्यक्ति में होगा, प्रत्येक व्यक्ति में ये होगा। याद रखिएगा व्यक्तिगतता का नियम, व्यक्तिगत होगा, सब व्यक्ति में अलग अलग होगा, किसी में ज़्यादा होगा, किसी में कम होगा। व्यक्तिगत होगा मतलब किसी में होता है किसी का विकास ज़्यादा हो जाता है, किसी का कम होता है, किसी का ग्रोथ आपका, किसी की लंबाई ज़्यादा बढ़ जाती है, किसी को आपका छोटे रह जाते हैं, ठीक नहीं रह जाते हैं। तो याद रखिएगा हर व्यक्ति में अलग अलग होगा, व्यक्तिगत होगा, व्यक्तिगतता का सिद्धांत कहते हैं। उसके बाद देखिए परिमार्जित होता है। कैसा होता है? परिमार्जित, यानी इसको अर्जित किया जाता है। अर्जित किया जाता है कहने का मतलब है, जैसे देखिए अगर विकास की बात करें तो विकास कैसे होगा? विकास में मान लीजिए आप अगर पढ़ेंगे नहीं तो आप होशियार नहीं होंगे, आप सीखेंगे नहीं कोई चीज़ें, जो सीखेगा ही नहीं वो कमज़ोर हो जाएगा। अगर आपने सुलेख का प्रैक्टिस नहीं किया तो आपकी राइटिंग अच्छी कैसे हो सकती है, है ना। तो याद रखिएगा इसको अर्जित किया जाता है, ऐसे नहीं है कि आ जाएगा। तो कुछ चीज़ें जैसे आप मान लीजिए हाइट को बढ़ानी है, तो हाइट को बढ़ानी है तो अच्छे दौड़ोगे, आपका फिजिकल फिट रहोगे तो आप ठीक रहोगे। अब मान लो दिन भर सोते हो घर में तो कैसे बनेगा? अर्जित किया जाता है। तो विकास और अभिवृद्धि को क्या किया जाता है? अर्जित किया जाता है। निश्चित सीमा तक जितना बढ़ सकता है बढ़ता है, बट उसके ज़्यादा अगर आप एक्सेप्ट करते हो, उम्मीद रखते हो तो क्या करना पड़ेगा आपको, इसके लिए बहुत प्रयास करने पड़ेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा परिमार्जित होता है, ठीक है, परिमार्जित मतलब अर्जित किया जाता है। साथ साथ समान प्रतिमान का नियम होता है। देखिए समान प्रतिमान कहना है कि मानव में अलग होगा और जानवरों में अलग होगा, सब में अलग अलग होगा। जैसे हाथी का बच्चा के अलग है, घोड़े के बच्चा अलग है, ठीक है, इंसान जो है उसका, इंसान के बच्चे का अलग वृद्धि अभिविकास है, ठीक है। सब लोग अपने अपने स्तर पर काम करते हैं, ठीक है, उनका विकास अपने अपने स्तर पर होगा। मानव का जो विकास है मानव जैसा होगा, जैसे सब मानव जैसे जाति होती है वो होती है, जैसे घोड़ा है, हाथी है, उनका विकास का क्रम अलग होगा, वो अपने अलग तरीके से विकास करेंगे। तो सबके लिए अलग अलग होता है, इसको बोलते हैं समान प्रतिमान का नियम, ठीक है। मानव मानव एक समान होगा, हाथी हाथी में एक समान होगा, इसको बोलते हैं समान प्रतिमान। समान प्रतिमान यानी मानव मानव का एक साथ, हाथी हाथी का एक साथ, घोड़े घोड़े का एक जैसा, तो ये समान प्रतिमान का नियम। और लास्ट आपका याद रखिएगा चक्राकार प्रगति, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ है, चक्राकार प्रगति का होता है, यानी विकास और अभिवृद्धि अब क्या होता है, रेखी नहीं होता है। रेखी कहने मतलब सरल रेखा में नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। सरल रेखा मतलब एक समान नहीं होगा, शुरू से अंत तक नहीं होगा। कभी आप मोटिवेटेड फील करोगे तो ज्यादा सीख लोगे, कभी नहीं करोगे तो कम सीखोगे, फिर कभी ज़्यादा कभी कम कभी ज़्यादा, ये चक्राकार होता है ऐसे ऐसे, ठीक है। याद रखिएगा ये कैसे होता है, चक्राकार होता है। ये पूछा हुआ है कि विकास और वृद्धि कैसी होती है, तो रेखी नहीं होती है, कैसी होती है, चक्राकार होती है, कभी उतार कभी चढ़ाव, कभी जल्दा, कभी लंबाई, कभी बढ़ जाती है कभी घट जाती है। अभी जब हम बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था देखेंगे तो अब आप देखना कि बच्चों की हाइट कैसे बढ़ती है, कभी तेजी से बढ़ती है, उसके बाद फिर रुक जाती है, फिर बढ़ती है, फिर रुकती है, यानी ये अप एंड डाउन होते रहता है। तो वही कहना चाहते हैं, रेखी नहीं होता है, चक्राकार होती है, इसको याद रखिएगा, चक्राकार होती है यानी ऐसे होती है, ठीक है, ऐसे ऐसे होती है। ओके, तो ये कुछ सिद्धांत है अभिवृद्धि और विकास के जो उसके में फॉलो होते हैं। इसके आगे और थोड़ा और बढ़े, ठीक है, देखिए समन्वय का सिद्धांत होता है, समन्वय का, सामान्य के से विशिष्ट की ओर चलते हैं, सामान्य से विशिष्ट। पहले सिंपल, ठीक है, पहले आप क्या बनाना सीखोगे, तो पहले लकीर खींचना सीखते हैं, है ना, उसके बाद हम फिर धीरे धीरे क बनाना सीखते हैं, ठीक, वर्णमाला सीखते हैं, उसके बाद हम क्या लिखते हैं, अक्षर लिखते हैं, ठीक है, अक्षर लिखते हैं, और अक्षर के बाद फिर हम शब्द रचना करते हैं, शब्द रचना के बाद हम फिर और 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 आगे बढ़ के कविताएं, मुहावरे, पूरे कहानियां लिख देते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ये क्या होता है, कैसा होता है, समन्वय का सिद्धांत होता है, सामान्य से विशिष्ट की ओर जाता है। पहले सिंपल आएगा, फिर धीरे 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 उस पर क्या होगा, विशेषता प्राप्त कर लेंगे। जैसे आप ही पढ़ रहे हैं तो पढ़ते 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 आप उसमें विशेषज्ञ हो जाएंगे। अभी आपने मान लीजिए स्टार्ट ही किया है तो सामान्य से क्या होगा, विशेष की ओर विकास जाता है। देखिए इसके बाद क्या है, निश्चय पूर्व कथनी नियम कहने का मतलब है इसका जो विकास है सर से पैर की ओर जाता है, ठीक है, आपका ऊपर से आपसे डाउन होगा, ये आपका निश्चय पूर्व नियम है। केंद्र से सिर की ओर जाता है, केंद्र से क्या हो जाएगा, सिर की ओर जाएगा। सामान्य से विशिष्ट की ओर अभी बताया। वातावरण और वंशानुगत का अंतःक्रिया से ये जो है नियम प्रभावित होता है, यानी अभिवृद्धि और विकास किससे प्रभावित होगा, वातावरण और वंश वंशक्रम, ठीक है, वंशानुक्रम और वातावरण से ये प्रभावित होता है। ये इसके मुख्य मुख्य नियम है, इसको थोड़ा सा याद रखेंगे, ठीक। उसके आगे बढ़े, उसके देखिए अभिवृद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक। अभिवृद्धि और विकास को सबसे ज्यादा प्रभावित जो करता है वो है आपका वातावरण, ठीक है, कौन करता है, वातावरण। वातावरण का उत्पाद प्रभावित करता है वंशक्रम, वंशानुक्रम, ठीक है, वंशानुक्रम, वातावरण और वंशानुक्रम। सबसे ज्यादा देखिए वंशानुक्रम, वातावरण सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, वातावरण है, वंशानुक्रम है। वातावरण जो है आपके अभिवृद्धि और विकास को प्रभावित करता है। माहौल अगर घर का ठीक है, स्कूल का ठीक है तो पढ़ाई होगी, विकास होगा, और नहीं है तो फिर वैसे ही होगा, ठीक है। याद रखिएगा ये आपका वातावरण और वंशानुक्रम का मेन जो है आपका अभिवृद्धि और विकास पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है। उसके अलावा देखिए इसके बाद हम लोग चालू करते हैं अपना बाल विकास का मेन टॉपिक, अभिवृद्धि और विकास के बाद। देखिए सबसे पहले अगर गर्भावस्था की बात करें, ठीक, तो देखिए गर्भावस्था में जो बच्चा होता है जन्म से नौ माह दस दिन, ठीक है, सबसे जो बच्चा है सबसे पहले उसका सिर बाहर आता है। नौ माह दस दिन वो आप क्या करता है, गर्भावस्था में रहता है। टोटल कितने दिन रहता है तो याद रखिएगा दो सौ अस्सी दिन हो गया, नौ से अस्सी भी जोड़ लेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। नौ माह दस दिन या फिर दो सौ अस्सी दिन याद रखिएगा किसमें रहता है, गर्भावस्था में। गर्भावस्था की अगर अवस्था बताएं तो देखिए तीन चरण होते हैं, ठीक है। कौन सा पहला चरण क्या होता है, डिम्बा डिम्बावस्था, ठीक है। डिम्बावस्था में गर्भ गर्भ गर्भावस्था से दो सप्ताह का जो समय होता है वो डिम्बावस्था कहलाता है। उसके बाद अगर आप बढ़ते हैं तो पिंडावस्था होता है। पिंडावस्था में तीसरे सप्ताह से दूसरे माह तक जो बच्चा है, दो महीने का जो बच्चा है गर्भावस्था में, उसको क्या बोला, डिम्बावस्था बोलते हैं। और आखिरी वाला जो है आपका भ्रूणावस्था बोलते हैं, तीन माह से नौ महीने तक का जो बच्चा है उसको क्या बोलेंगे, भ्रूणावस्था बोलेंगे। नाम है, नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। पहला जो है आपका दो सप्ताह वाला कौन सा होगा, डिम्बावस्था। उसके बाद आपका कौन सा हो जाएगा, पिंडावस्था, और उसके बाद होगा भ्रूणावस्था, ठीक है। पिंडावस्था आपका तीसरे सप्ताह से दूसरे माह तक, और उसके बाद तीन माह से लेकर नौ महीने तक का जो बच्चा होता है उसको क्या बोलते हैं, भ्रूणावस्था कहते हैं। उसके बाद जब बच्चा जन्म लेता है, जन्म से लेकर शैशवावस्था उसकी चालू हो जाती है, उसको देखना है। देखिए शैशवावस्था हम हम लोग देखेंगे, शैशवावस्था, और उसके पहले पूरा देख लेते हैं, उसके बाद देखिए शैशवावस्था स्टार्ट करेंगे। देखिए रॉस महोदय ने पूरा ये पूरा जो है कैसे बच्चों का कितना कितने साल के बच्चे क्या कहलाते हैं उन्होंने बांटा है, ठीक है। रॉस महोदय के अनुसार देख लेते हैं। तो सबसे पहला बोला कि शैशवावस्था जो है शिशु जन्म से लेकर ये पाँच या छह साल, ठीक है, पाँच या छह साल का जो बच्चा है वो शैशवावस्था कहलाएगा, ठीक है। पूछा जाता है शैशवावस्था का एज कितनी होती है, तो पाँच से या तो छः, ठीक है, तो ये हो गया पाँच या छः। बाल्यावस्था कहाँ से हो जाएगी, वही पाँच या छः से स्टार्ट होगी, बारह या तेरह, तो ये बाल्यावस्था, इसको याद रखिएगा, बहुत काम आएगा। बारह, पाँच से लेकर पाँच से लेकर बारह या छः से लेकर तेरह। और उसके बाद उसके बाद होगा किशोरावस्था जो है बारह तेरह से लेकर जो टीन एजर्स होते हैं ना, और अठारह वर्ष का जो है किशोर या किशोरी होते हैं, तो किशोरावस्था आपका होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा तीन चरण आप पहले याद रखिए। कई बार और पूछा जाता है प्रौढ़ावस्था अठारह से ऊपर जो है प्रौढ़ावस्था होता है उसको हमको फिर नहीं पढ़ना है। प्रौढ़ावस्था हमारा क्या हो गया, कॉलेज लाइफ चालू हो जाता है यहाँ से फिर, या फिर नहीं सॉरी आपका हायर सेकेंडरी लेवल चालू हो जाता है, tenth nine tenth eleven twelfth. तो याद रखिएगा ये हमारा प्रौढ़ावस्था है, ठीक है। पूर्व देखो अब यहाँ पर क्या हुआ, कई बार प्रश्न दे देता है, प्रश्न दे देता है कि ये शैशवावस्था, बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, पूर्व किशोरावस्था, ऐसे करके। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिए, पूर्व बाल्यावस्था किसको कहते हैं, छह से नौ, तो बाल्यावस्था है। पूर्व बाल्यावस्था कौन सा हो जाएगा, छह से नौ। उत्तर बाल्यावस्था दस से बारह, ठीक है। उसके बाद पूर्व किशोरावस्था तेरह से सोलह और उत्तर किशोरावस्था सत्रह से इक्कीस। तो थोड़ा ये भी याद रखिएगा, पूर्व और उत्तर, पूर्व उत्तर उससे थोड़ा सा पहले लाइफ से, ठीक है, उसके बाद उत्तर उसके, उसके बाद वाला। तो ये आपका इस तरह से याद रखना। ये रॉस महोदय का जो आपका आपका डिस्क, आपका डिस्क्राइब किए हैं शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था को, थोड़ा उसको अच्छे से ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा अगर और देखें तो शैशवावस्था में पाँच से छः वर्ष का होता है। अब हम लोग देखते हैं शैशवावस्था जो है वो कैसे कैसे आपका ये चरण जाता है, कैसे इसमें बच्चों का विकास अभिवृद्धि होता है, इसको थोड़ा सा हम लोग को देखना है, ठीक है। तो चलो देखो, तो सबसे पहले वेलेंटाइन क्या कहते हैं शैशवावस्था के बारे में कि शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। अगर आप किसी बच्चे को कुछ आप सिखाना चाहते हो तो शैशवावस्था इसके लिए बेस्ट होगा, सबसे अच्छा काल जो है शैशवावस्था होता है। सीखने का आदर्श काल किसने कहा है, तो वेलेंटाइन जी ने कहा है, ठीक है। हरलॉक महोदय क्या कहते हैं, तो शैशवावस्था एक खतरनाक और अपीली काल है। सबसे खतरनाक काल, सबसे ज़्यादा केयर करना पड़ता है बच्चों को शैशवावस्था में। अगर बच्चों को आप केयर नहीं करोगे तो बच्चा क्या हो जाएगा, वो हाथ से निकल सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। वो पर निर्भर होता है ना उस समय, उस समय उसको संज्ञा, उसको पता नहीं होता कि बुद्धि क्या है, किसी सांप को पकड़ लेगा, ठीक है, गड्ढे में चला जाएगा, ठीक। तो याद रखिएगा हरलॉक क्या आता है, शैशवावस्था एक सबसे खतरनाक काल होता है बच्चों के लिए, इसलिए सबसे ज़्यादा केयर उसी समय करना चाहिए। उसके बाद देखिए सिगमंड फ्रायड क्या, क्या बोलते हैं, पाँच वर्ष को बालक जो होता है वो सब बन जाता है जो आने वाले भावी जीवन में बनता है, यानी पाँच वर्ष में वो सब, वो ऐसा सब सीख जाएगा जो आने वाले वो जीवन में सीखेगा। तो याद रखिएगा ये आपको किसने कहा है, तो सिगमंड फ्रायड ने कहा है पाँच वर्ष में बालक वह बन जाता है जो भावी जीवन में बनता है। पाँच वर्ष में जो बनवा, पाँच वर्ष में के तक आप जो बनवाना है उससे बनवा लीजिए, ठीक है। गुड एनफ क्या बोलते हैं, व्यक्ति का मानसिक विकास जितना होता है उसका आधा तीन वर्ष तक हो जाता है, ये बिल्कुल सही है। व्यक्ति जित का जो डेवलपमेंट है माइंड का वो जितना होगा वो कितने वर्ष में हो जाएगा, तीन वर्ष में हो जाएगा। ये गुड इनफ का कथन है। ये कथनों को थोड़ा सा आपको पढ़ना होता है, ठीक है। वेलेंटाइन क्या बोलते हैं, शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है पहला। दूसरा हरलॉक महोदय क्या बोलते हैं, शैशवावस्था एक खतरनाक और अपीली काल होता है। साथ साथ आपका सिगमंड फ्रायड पांच वर्ष का बालक वो सब बन जाता है जो आने वाले पूरे जीवन में बनता है। और लास्ट आपका आपका गुड इनफ क्या बोलते हैं, व्यक्ति का मानसिक विकास तीन साल तक उतना हो जाता है जितना वो पूरे जीवन में नहीं होगा, ठीक है, तो तीन साल तक हो जाएगा। ये कुछ परिभाषाएं दी हैं किसने, आपके शिक्षा मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को लेकर, ठीक है। शैशवावस्था कहाँ से कहाँ तक, तो पाँच से छः साल तक की जो अवस्था होती है जन्म से, ठीक है, जन्म से लेकर पाँच से छः साल क्या कहलाती है, शैशवावस्था कहलाती है, ठीक है। प्राइमरी स्कूल के बच्चों को पढ़ाएंगे तो अब आपका इसमें आएंगे, तो इसलिए हमको इसको जानना है। इसमें देखिए तो और आगे बढ़ते हैं, देखिए इसको उपनाम है और उपनाम से प्रश्न पूछे जाते हैं कि इसको, इस अवस्था को, किस अवस्था को क्या कहते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखिए अतार्किक चिंतन की अवस्था, जो शैशवावस्था थोड़ा जो आपके घर आगे छोटे लड़का का होगा तो थोड़ा सोचना, वो कुछ भी सोचते रहते हैं, कुछ भी। अतार्किक चिंतन की अवस्था होती है। कैसी होती है, अतार्किक चिंतन। अतार्किक चिंतन कहने का मतलब है बिना मतलब के सोचते रहते हैं, बिना हाथ पैर के कुछ भी पूछ देते हैं, देखे होंगे कुछ भी पूछ देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं, अतार्किक होता है, ठीक है। इनका जो सोचना होता है, बोलना होता है, लॉजिकल नहीं होता, ये लॉजिक पे बात नहीं करते हैं, ठीक है बच्चे लोग। तो याद रखिएगा ये जो अवस्था है शैशवावस्था, शैशवावस्था ये क्या कहलाती है, अतार्किक चिंतन की अवस्था कहलाती है। जीवन का महत्वपूर्ण काल कहलाती है। जीवन का महत्वपूर्ण काल कहने का मतलब है, देखिए जीवन का महत्वपूर्ण काल, ये जीवन में आप जो बच्चों को बनाना चाहते हैं, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, आप इसी समय बना सकते हैं। तो जीवन का महत्वपूर्ण काल किसको कहते हैं, कहेंगे, तो जीवन का महत्वपूर्ण काल भी शैशवावस्था कहेंगे। खिलौनों की आयु कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, पूरे बाल्यावस्था को भी बोलते हैं। इसका खिलौनों की अवस्था किसे कहेंगे, तो खिलौनों की अवस्था जो है आपका पूरे बाल्यावस्था को कहते हैं, इसी को कहते हैं, याद रखिए खिलौनों की अवस्था।
अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था, अनुकरण द्वारा बालक क्या करता है, सीखता है। अनुकरण मतलब उस समय जो बालक है उसको जो करवा लो वो अनुकरण करेगा, ठीक है। अगर आप उसको प्यार से व्यवहार करोगे, जो बोलोगे करने के लिए, जो आप करोगे वही वो करेगा, अनुकरण करता है, आपको फॉलो करता है, कॉपी करता है। मामा बुला लो, पापा बुला लो, तो ये याद रखिएगा अनुकरण की अवस्था किसको कहते हैं, शैशवावस्था कहते हैं, ठीक। उस समय का थोड़ा सीन याद करें तो भी बन जाएगा। साथ साथ भावी जीवन की आधारशिला भी तो बताए कि भावी जीवन यानी बच्चों शैशवावस्था का जो बालक है उसको जो आप सिखा दोगे, जो आप कल्चर दे दोगे, जो संस्कृति दे दोगे, जो व्यवहार करना सिखा दोगे, आने वाले आगे के जीवन में वो वही सब करता है, ठीक है। तो ये भावी जीवन की आधारशिला है। अगर आप बच्चे को अच्छा बनाना चाहते हैं तो शैशवावस्था एक महत्वपूर्ण काल होता है और उसमें क्या कर सकते हो आप, भावी जीवन की आधारशिला यानी उसके भविष्य के लिए नींव आपका क्या कर सकते हो, रख सकते हो, ओके। उसके बाद देखिए संस्कार निर्माण की अवस्था, वही बता रहे थे आपको, अगर संस्कृति कल्चर देना चाहते हो, संस्कार देना चाहते हो तो वो ये बहुत अच्छी अवस्था है। तो ये उपनाम है शैशवावस्था के, संस्कारों की अवस्था, जीवन का महत्वपूर्ण काल, खिलौनों की अवस्था, खिलौनों से बच्चा खेलता है उस समय। उसके साथ साथ आपका जीवन का महत्वपूर्ण काल है अतार्किक जो चिंतन होता है, तार्किक नहीं होता, अतार्किक चिंतन की अवस्था है, ओके। तो ये उपनाम को थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताएं, यहीं से प्रश्न आएंगे, ठीक। ये जो है शैशवावस्था में क्या क्या कैसे कैसे होता है, कैसा होता है बालक, थोड़ा सा उसको देखिए। तो शैशवावस्था का पहला जो पहला जो विशेषता देखिए, भावी जीवन की को प्रभावित करता है। आने वाला जो जीवन है शैशवावस्था में से क्या होता है, प्रभावित होता है, ये इंपॉर्टेंट, ठीक। जो हमारा आने बाल्यावस्था के और किशोरावस्था इसके बाद का जो जीवन है, शैशवावस्था बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसमें जो बच्चा होता है उसको प्यार से दुलार से रखना चाहिए। अगर मान लीजिए कुछ ऐसी घटना हो जाए जिसका उसके पूरे जीवन पर प्रभाव पड़ता है, इसलिए जो शैशवावस्था है भावी जीवन का क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, प्रभावित करती है। जीवन का आधार होता है, बोलने की अयोग्य अवस्था है। उस समय बच्चा जो है सीखता है, उसकी जो कंठ है, उसकी जो वाणी है, जो शब्द है, शब्दकोश, वो निकलते नहीं, उस समय वो सीख रहा होता है। तो बोलने की जो देखिए ये वाला जो है बोलने की अयोग्य अवस्था है, वो कोशिश तो करता है मगर बोल नहीं पाता है। खाना तो थाना थाया बोलता है, थाना थाया, तो थाना वो बोलने की कोशिश कर रहा है और वही जो तुतलापन है वही बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। शैशवावस्था का थोड़ा सा आप देखें तो शैशवावस्था का जो बालक है वो कैसा होता है, बोलने की अयोग्य अवस्था है, बोलने की कोशिश कर रहा है बट बोल नहीं पा रहा है, है ना। तो बोलने की अयोग्य अवस्था शैशवावस्था, ओके। इसीलिए तोतला जो है, तोतले बच्चे जो होते हैं उस समय तोतलाते हैं क्योंकि उस समय वो सीख रहे होते हैं और चाहते तो हैं बोलना मगर वो बोल नहीं पाते, उनका उतना कंठ विकसित नहीं होता है। उसके बाद देखिए शारीरिक और मानसिक विकास तीव्र होता है। जैसे कि अभी मैंने बताया, आपने अभी सुना होगा कि तीन साल में बालक जितना वो सीख जाता है वो पूरे भावी जीवन में नहीं सीखता। वही वाला है कि अब शारीरिक और मानसिक विकास बहुत तेजी से होता है। याद रखिएगा ना, शैशवावस्था में शारीरिक और मानसिक विकास तेज होगा, फिर बाल्यावस्था में थोड़ा मंद होगा, फिर किशोरावस्था में फिर तेज हो जाता है, ठीक है। ये अप एंड डाउन चलता है ऐसे, इसीलिए मैंने बोला था कैसा होता है, ये चक्रीय क्रम में होता है, रेखी नहीं होता है। विकास जो होता है रेखी नहीं होता है। तो देखिए कैसा तीन वर्ष में उसका जो दिमाग है वो आपका कैसा फिफ्टी परसेंट डेवलप हो जाता है, उतना आ जाता है। और उसके बाद जो आपका पाँच से छः साल में वो नब्बे परसेंट अपने दिमाग जो भी यूज़ करता है वो उसका नब्बे परसेंट वो पाँच से छः साल में गेन कर लेता है। तो शारीरिक शारीरिक विकास भी बहुत तेजी से होता है, ठीक है। पाँच साल में कितना बड़ा बच्चा हो जाता है, उसके बाद स्लो हो जाता है उसका वृद्धि।
तो याद रखिएगा शारीरिक और मानसिक विकास जो होता है इसका बहुत तेजी से होता है। कब होता है? तो आपका शैशवावस्था में होता है। ओके, उसके बाद देखिए तो जिज्ञासा सीखने की प्रबल होती है। वो जो बच्चा है हर चीज में एक्टिव रहेगा, आप थक जाइएगा मगर वो नहीं थकेगा। ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, ये क्यों, ये क्यों हुआ, वो क्यों, बहुत ज़्यादा उत्सुकता और बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती है शैशवावस्था में। तो इसको याद रखिएगा, जिज्ञासा सीखने की प्रबल होती है। शिशुओं में शब्दों, वाक्यों, क्रियाओं को दोहराने की प्रवृत्ति होती है। जब से, जैसे मैंने बताया, ये क्या लोग, ये लोग क्या करते हैं तो दोहराते हैं, अनुकरण करते हैं, इसीलिए तो अनुकरण की अवस्था बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनुकरण की अवस्था, इसीलिए इसको कहा जाता है अनुकरण की अवस्था, दोहराव की अवस्था, क्योंकि ये बच्चा क्या करता है, दोहराता है उस अवस्था में, ठीक है। तो अनुकरण की अवस्था। और साथ देखें इसमें याद रखिएगा पर निर्भरता पाई जाती है। ये सेल्फ डिपेंडेंट नहीं होते हैं बच्चे, उस समय बच्चे जो होते हैं पर आश्रित होते हैं, ठीक है। तो एक बच्चे को अगर आप खाना नहीं देंगे तो खाना नहीं खाएगा, वो रोते रहेगा, है, वो बना के खाना नहीं खा सकता है, ठीक है, वो खुद से नहा नहीं सकता है, उसको पकड़ पकड़ के मार मार के नहवाते हैं, ठीक है। कई लोग ऐसे होंगे जिसको ऐसा किया गया होगा बचपन में, दौड़ा दौड़ा के मार मार के नहाया गया होगा। तो ये जो पर निर्भरता पाई जाती है, तो पर निर्भरता जो है आपका इसमें पाई जाएगी, तो आपको वैसे भी बन जाएगा। जो दौड़ दौड़ के भागे हो गए आप लोग, तो आप पर निर्भर देख लीजिए, ठीक है। पकड़ पकड़ के मुंह में ठूस ठूस के खाना खिलाते हैं, ठीक है, दूध पिलाते हैं छोटे बच्चे को। तो याद रखिएगा पर निर्भरता, असहाय होता है वो, और आत्म प्रेम की भावना पाई जाती है, याद रखिएगा सिगमंड फ्रायड कहते हैं। सिगमंड फ्रायड जी क्या कहते हैं कि जो शैशवावस्था का बालक होता है वो खुद से प्रेम करता है, ठीक है। याद रखिएगा बहुत आत्म प्रेम की भावना होती है उसको, वो अपने सेल्फिश होता है समझ लीजिए आप, तो आत्म प्रेम की भावना उसमें पाई जाती है, ठीक। उसके अलावा देखिए तो व्यवहार मूल प्रवृत्तियों का होता है। मूल प्रवृत्तियाँ देखिए, मूल प्रवृत्तियाँ क्या होती हैं, ऐसी प्रवृत्तियाँ जो जन्मजात होती हैं उसको मूल प्रवृत्तियाँ कहते हैं, ठीक है। तो जन्मजात होने वाली जो प्रवृत्तियाँ हैं उसको मूल प्रवृत्तियाँ कहते हैं। और व्यवहार कैसा होता है, मूल प्रवृत्तियाँ होती हैं, मूल प्रवृत्तियों पर निर्भर होता है, ठीक है। भूख लगेगा तो रोएगा, ठीक है, ये मूल प्रवृत्ति है, ठीक है। या फिर उसको बोलेगा गुस्सा आए, आपको बुरा लगेगा तो गुस्सा आएगा, ये मूल प्रवृत्ति है। तो याद रखिएगा अच्छा लगेगा तो मुस्कुराएगा, ये मूल प्रवृत्ति है। तो मूल प्रवृत्ति जो जिसकी होती है इंसानों की, वो मूल प्रवृत्तियों पर उसका व्यवहार होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए जैसे अ-, अभी इस, इस, इस सिचुएशन में अगर बात करें, आपको बहुत बुरा लग रहा है किसी की बातें, मगर फिर भी आप क्या करते हैं, मुस्कुरा रहे हैं, मुस्कुराए, मुस्कुराते ही जा रहे हैं, नहीं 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 सब ठीक है ओके। तो ये वैसा उसका नेचर नहीं होता, जैसी उसकी मूल प्रवृत्ति वैसा वो रिएक्ट करेगा। आप उसको अगर डांट दोगे या फिर कुछ कह दोगे तो वो रोने लगेगा, ठीक है। तो वो छुपाता नहीं है इमोशंस को, जैसी उसकी प्रवृत्ति है, जैसा उसका इमोशन है वो आपके सामने दिख जाएगा, ठीक है। हंसेगा तो आप हंसाओगे तो हंसेगा, ठीक है, ये नहीं कि नहीं हंसी नहीं आ रही है। तो यार देखिए मूल प्रवृत्तियों पर होगा। सामाजिकता और नैतिकता का अभाव होता है, सामाजिक जीवन उसका नहीं होता, नैतिक भी नहीं होता, ठीक है। उसको सही और गलत में अंतर नहीं होता, पता होता है, और उसका सामाजिक जीवन भी नहीं होता कि समाज में किसको क्या बोलते हैं, कौन मेरी माँ है, कौन पिता है, शैशवावस्था में स्टार्टिंग में उसको कुछ नहीं पता होता। तो याद रखिएगा क्या होता है, सामाजिक जो जीवन है और नैतिक जीवन, नैतिक में सही गलत में अंतर वो नहीं कर पाता है कि ये सही है ये गलत है, ठीक है। तो याद रखिएगा सामाजिक जीवन और नैतिकता का अभाव होता है। लड़कों में देखिए पितृ विरोधी और लड़कियों में मातृ विरोधी होता है। देखिए थोड़ा सा ये है कि जो लड़के होते हैं वो क्या होते हैं, लड़की विरोधी, मतलब आपका समझिए आपका आपका लड़के जो होते हैं माता से ज़्यादा जुड़ाव महसूस करते हैं और जो बच्चियां होती हैं वो पिता से ज़्यादा जुड़ाव महसूस करती हैं, ठीक है। तो ये जो है आपका, ये आपका याद रखिएगा, लड़कों में पितृ विरोधी, लड़के जो है पिता से मोह थोड़ा कम होता है, माता से ज़्यादा होता है। देखिए अभी भी ऐसा होता है, माँ से ज़्यादा जुड़ते हैं, ज़्यादा खुल जाते हैं, और जो लड़कियाँ वो पिताजी से ज़्यादा खुल जाती है। तो ये शैशवावस्था से ही चालू हो जाता है। शैशवावस्था में काम की प्रवृत्ति विकसित होती है, सिगमंड फ्रायड जी ने कहा है, ठीक है। जो शैशवावस्था होता है उसमें काम की प्रवृत्ति होती है, ओके। तो ये इस तरह कुछ विशेषताएं हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, ओके। आगे बढ़े, इस पर अगर लगेगा तो आप एक बार और देख लीजिएगा। ये जो विशेषताएं हैं बहुत आती हैं, प्रश्नों में आती हैं, उसमें मैंने डील किया। देख, उसके बाद देखो तो शैशवावस्था की शारीरिक विकास देखें, अगर शारीरिक विकास बच्चे कैसे बढ़ते हैं, तो शैशवावस्था का अगर बालक करें देखें तो लंबाई जन्म के समय जो है इक्यावन सेंटीमीटर होती है, बालिकाओं की पच्चीस पचास सेंटीमीटर, थोड़ी कम होती है। और धीरे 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 क्या होता है, ये लोग विकसित होते हैं। वजन जो होता है तीन किलोग्राम, वजन सामान्य जो है तीन किलोग्राम होता है जो जन्म के समय होना चाहिए, ठीक है, तीन किलोग्राम। और उसके बाद अगर उसके बाद छः महीने में वो डबल हो जाते हैं और अंत में तो सोलह किलो, लगभग सोलह किलो के बच्चे हो जाते हैं छोटे, ठीक है। उसके बाद देखिए, देखिए जन्म के समय याद रखिएगा, जन्म के समय कितना वजन होना चाहिए के समय 2.5 टू 3 केजी के आसपास होना चाहिए, ठीक है, ढाई से तीन केजी के आसपास का जो है वजन उनको होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए मस्तिष्क का भार कितना होता है, 300 ग्राम। हड्डियां याद रखिएगा सर्वाधिक होती है, हड्डियां कितनी होती है, सर्वाधिक हड्डियां किसमें होती है, 270 हड्डियां होती हैं, ठीक है। फिर धीरे धीरे डेवलप करके 206 आएगा फिर, ठीक। आपका देखिए हड्डियां जो है सर्वाधिक होती हैं। दांत जन्म के समय कोई दांत नहीं होता, छः माह में प्रथम दांत आता, छः महीने में पहला दांत आएगा नीचे वाला, ठीक है। उसके बाद देखिए अंत में सोलह दांत आएंगे और दो और तीन स्थायी हो जाएंगे। मतलब सबसे पहले देखिए आप लोग जहाँ सुने होंगे, पहले दूध के दांत आते हैं, ठीक है, मिल्की टीथ, उसके बाद फिर परमानेंट टीथ आता है। तो जो मिल्की टीथ है लास्ट में जब शैशवावस्था कंप्लीट होने के कगार पे होता है तब उसके सोलह दांत आ चुके होते हैं, ठीक है, टोटल बीस आते हैं। उसके बाद देखिए दो और तीन दांत जो है परमानेंट आ जाते हैं पीछे के, ठीक है, चमड़क और अग्र चमड़क जो है वो आ जा रहे हैं, एक दो ठो आता है, अग्र चमड़क तो आता है, चमड़क नहीं आया रहता है, ठीक है। तो याद रखिए दो और तीन परमानेंट हो जाते हैं, सोलह दांत आते हैं, जन्म के समय एक को नहीं होता है, छह महीने में पहला दांत आता है उसका, ठीक है, बहुत पीर आता है। और मांसपेशियों का अगर बात करें, शैशवावस्था में पच्चीस परसेंट तक मांसपेशियां विकसित हो जाती है। धड़कन थोड़ा सा देखिए, मैं यहाँ पर तीनों बता दिया है, धड़कन से प्रश्न आते हैं। शैशवावस्था में जो धड़कन है बहुत तेज होती है, एक सौ चालीस मिनट पर सेकंड, एक सौ चालीस मीटर मिनट पर आपका धड़कन होती है, बीपी होती है, ब्लड प्रेशर जो होता है, ठीक। उसके बाद बाल्यावस्था में कितनी होती है तो सौ, सौ धड़कन पर मिनट। और उसके बाद शैशव किशोरावस्था में कितना है, बहत्तर धड़कन पर मिनट, यानी एक मिनट में कितने बार धड़केगा हार्ट, बहत्तर बार। आपका शैशवावस्था सबसे सबसे ज़्यादा एक सौ चालीस, फिर उससे कम बाल्यावस्था में सौ, और अभी वयस्कों का में धड़कन कितनी होती है पर मिनट कितनी होती है तो सेवेंटी टू, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा चालीस, सौ और बहत्तर, ठीक। उसके बाद देखते हैं थोड़ा अच्छा देखो, अब एक माह में शिशु अपना सिर उठाने लगता है, चार माह में सहारे के बल क्या होता है, सहारे के बल बैठने चालू हो जाता है, ठीक है। आप जब बच्चे को छोटा जो बच्चा होता है शैशवावस्था में, तो जब जन्म लेता है तो उसका जो गर्दन है, ये गर्दन ये फिक्स नहीं होता है, पीछे के जो मेरु रज्जु है वो फिक्स नहीं, उसको आपको क्या करना, हाथ से पकड़कर क्या करना पड़ता है, सहारा दे करना पड़ता है। एक महीने में उसका गर्दन जो है, जो आपका स्पाइनल कॉर्ड है वो आपका फिक्स हो जाता है और वो गर्दन मूव करने लगता है, एक महीना लगता है उसको, तब तक उसको थोड़ा सा ध्यान, इसलिए लचक जाता है बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए चार माह में सहारे के साथ वो बैठना सीख जाता है, साथ साथ थोड़ा और आगे बढ़े, सात माह में बिना सहारे के बैठ जाता है, दस माह में घुटने के बल चलने लगता है, ठीक है। और उसके बाद देखिए <clears throat> चौदह माह में शिशु खड़ा होने लगता है, ठीक है। जनरली थोड़ी बच्चियां जो होती हैं वो थोड़ी जल्दी हो जाती है, बच्चे थोड़ा जो बालक होते हैं वो थोड़ा लेट में होते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए पंद्रह माह में चलने लगता है, ये पंद्रह माह में डेढ़ मतलब डेढ़ साल में लगभग आपका, लगभग डेढ़ साल में एक से सवा साल के आसपास वो बच्चे चलने लगते हैं, ओके। उसके बाद देखो तो मानसिक विकास देखिए, एक माह में भूख प्यास निद्रा आदि बालक हाथों जैसे रोना और चिल्लाना करता है, वो उसको कुछ पता नहीं होता, वो जैसे भूख लगती है तो रोएगा, ठीक है, अच्छा लगेगा तो दांत दिखाएगा, हंसेगा हे हे करके, ठीक है, दांत तो होता नहीं। दो माह में देखो ध्वनि के प्रति क्या करता है, प्रतिक्रिया देना। पहला माह का जो बच्चा है उसके सामने ध्वनि का जो प्रभाव है बहुत कम या ना के प्रभाव पड़ता है। दो माह में ध्वनि यानी बुलाने पर वो आँख देख, वो आपको इशारा को समझ जाएगा, बोलने पर वो उधर उधर मुंह कर लेगा। तो याद रखिएगा दो माह का जो बालक है वो ध्वनि के प्रति क्या होता है, सचेत हो जाता है, वो प्रतिक्रिया करने लगता है। पहले माह का नहीं करता है, ठीक है, उसको जो इंद्रियां होती विकसित नहीं हुई होती हैं। उसके चार माह का जो बालक है वस्तुओं के पकड़ने लगता है, आवाज़ निकालने लगता है, अप्पा अप्पा झप्पा अप्पा झप्पा करने लगेगा, ठीक है, तो चार माह का हो जाएगा। उसके बाद देखिए छः माह आवाज़ की नकल अपना करने लगता है, ठीक है, पहचानने लगता है और, और अनुकरण भी करने लगता है छः महीने का जो बालक है, ठीक है। उसके बाद देखें तो आठ माह का क्या करता है, खिलौने से से सीख लेता है आपका, अगर खिलौना आपने छीन दिया, छीनने लगे तो वो रोने भी लगेगा, तो ये आपका क्या रखिएगा आठ महीने का बालक का ये होगा। तीन वर्ष, तीन वर्ष से पाँच वर्ष का जो है, जो सात वाक्य बोलने लगता है, बोलना चालू कर देता है वो, ठीक है, स्पष्ट बोलना चालू कर देता है। तो ये थोड़ा सा विकास है, इसको आप एक बार देखें। दस माह का बालक क्या करता है, शब्द बोलने लगता है। चौदह माह का प्रथम सार्थक शब्द बोलता है और लास्ट में बीस माह का बालक जो होता है, बीस माह के यानी दो, लगभग दो महीने का बालक हो गया, एक पूरा का पूरा क्या कर रहा है, वाक्य बोल देगा वो, ठीक है। तो लगभग दो साल का बालक जो है उसको वाक्य बोलना, वाक्य मतलब आखिरी हो गया, शब्द की सबसे बड़ी इकाई वाक्य, तो वाक्य बोलने लगता है। तो सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से किया उसने, तो याद रखिएगा चार माह से उसने क्या हुआ, चार माह से छः, चार माह से थोड़ा सा बोलना स्टार्ट किया हल्का हल्का, फिर छः से लेकर बीस तक पूरा कंप्लीट वाक्य बोल लिया, ठीक है। तो ये इसका थोड़ा सा आपका क्या हो गया, मानसिक विकास हो गया, ठीक। चार वर्ष जिज्ञासा प्रबल, चित्र बनाना, लाइन खींचना, ठीक है, प्रश्न पूछना, एकदम वो करने लगेगा। चार साल का जो बालक है वो क्या करेगा, उसको कॉपी दे दो, चित्र बना देगा ऐसे, ठीक है, लाइन खींच देगा, ऐसे ऐसे कर देगा। तो चार साल का बालक ये काम करता है। साथ साथ में ठीक, ये ना हल्की और भारी वस्तुओं में अंतर, जैसे आपको रुई दे दो और आपका लोहा दे दो तो हल्की और भारी वस्तुओं में अंतर अंतर करना भी सीख जाएगा। पहले नहीं कर पाता है तो वो अगर ज़्यादा जिसको दिखेगा उसको ही भारी कहेगा, मगर अंतर करना सीख जाएगा, याद रखिएगा। चार छः वर्ष का जो है, छः वर्ष पंद्रह से बीस तक गिनती सीख जाता है और व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध बोलने लगता है, तो छः लास्ट वो बाल्यावस्था में फिर वो जाने लगेगा, ठीक है। तो ये शैशवावस्था की देखिए, शैशवावस्था के ये आपका शारीरिक विकास था, इतना आप पढ़ें। देखिए अब देखते हैं हम लोग शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास, ठीक है। शैशवावस्था में क्या देखेंगे, संवेगात्मक विकास। तो संवेगात्मक विकास की अगर बात करें तो देखिए संवेग, संवेग क्या होता है पहले इसको समझ लेते हैं। संवेग क्या होते हैं, जो भावनाएं होती हैं, जो मन की भावनाएं होती हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा मन की भावनाएं जो इमोशंस होते हैं उसी को हम लोग संवेग कहते हैं। तो जो बच्चा, छोटा बच्चा होता है उसका संवेग कैसा होता है उसको थोड़ा समझेंगे, ठीक है। देखिए भावनाएं जो होती है, उत्तेजनाएं जो होती है उसको क्या बोलते हैं, शरीर के संवेग कहते हैं। संवेग शरीर को गति देने वाला तत्व है, यानी संवेग के ही के, के माध्यम से ही हम लोग क्या करते हैं, हमारे शरीर में गति आती है। मान लीजिए आपको गुस्सा है तो आप शारीरिक रूप से परिवर्तन, आप क्या करोगे, रिएक्ट करोगे, हाथ उठाओगे, मारोगे, तो संवेग ही क्या करता है, शारीरिक लेवल पर परिवर्तन करवाता है। इसलिए कहा गया है शरीर को गति देने वाले तत्व क्या कहलाते हैं, संवेग कहलाते हैं। और देखिए वुडवर्थ क्या बोलते हैं, वही चीज बोलते हैं, संवेग व्यक्ति की गति आवेग के आने की स्थिति को हम लोग क्या बोलेंगे, संवेग कहेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर थोड़ा और आगे देखें तो संवेग में देखिए संवेगों की प्रमुख विशेषता जो कहती होती है सार्वभौमिक होते हैं। सार्वभौमिक कहने का मतलब है ये सभी में होंगे, सभी लोगों में संवेग होंगे, एक कुत्ते में, बिल्ली में, मनुष्यों में, जानवरों में, पशुओं में, सब में संवेग यानी इमोशंस पाए जाते हैं, ओके। उसके साथ देखिए ये क्योंकि ये जन्मजात होते हैं, जन्म के समय आपका क्रोध और करुणा आपका संवेग मिलेगा ही, ठीक है। देखिए उत्पन्न होने की शारीरिक जो परिवर्तन होता है हमारे शरीर में, जो शारीरिक परिवर्तन होते हैं इमोशंस के कारण, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, संवेग कहेंगे। देखिए संवेग देखो, अगर संवेग ज़्यादा हो जाए, अगर कोई इमोशंस ज़्यादा अगर ये करे, इमोशनली ज़्यादा कनेक्टेड है, ज़्यादा इमोशंस है उसमें, तो वो क्या करेगा, सीधा बुद्धि पर इफेक्ट करेगा। बोलते हैं ना ज़्यादा दिल से नहीं सोचना चाहिए, वही वाली बात है। अगर इमोशंस अगर ज़्यादा हो जाए, सक्रिय हो जाए, तीव्र हो जाए, तो वो सीधा सीधा किस पर इफेक्ट करता है, बुद्धि आपके विचारों पर प्रभावित करता है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि ज़्यादा दिल से नहीं सोचना चाहिए। ये जो कहावत है ये जो इसी पे लागू होती है। संवेग अगर हावी हो गया तो सोचने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है, ओके। तो याद रखिएगा संवेगों की अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति करना ही क्या कहलाता है, आपका शारीरिक परिवर्तन कहलाता है। इसकी प्रवृत्ति कैसी होती है, अस्थायी होती है। अस्थायी होता है, इमोशंस कैसे होते हैं, स्थायी थोड़े होते हैं। कभी किसी पे क्रोध आता है, किसी पे मया आता है, है ना। तो ये ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है कैसे होते हैं, अस्थायी होती हैं। संवेग में दुख सुख दोनों मिलता है आपको, दुख भी मिलेगा, सुख भी मिलेगा, सब मिलेगा, ठीक है। करुणा भी मिलेगी, दया भी मिलेगी, मया भी मिलेगी, सब मिलेगा। तो संवेग ये होते हैं। अब आगे आते देखिए संवेग पर अगर बात है, विलियम मैकडूगल ने बताया थे कि बच्चों के चौदह प्रकार के संवेग होते हैं, टोटल जो है चौदह। देखिए याद रखिएगा ये क्वेश्चन आया है कि मैकडोनल्ड के अनुसार कितने प्रकार के संवेग होते हैं, चौदह प्रकार के संवेग होते हैं मूल प्रवृत्तियों के साथ, ओके।
सिगमंड फ्रायड ने इसमें और ऐड कर दिया, देखिए दो और ऐड कर दिए, देखो युयुप्सा और जिजुप्सा, ये दो और संवेग ऐड कर दिए, यानी इमोशंस, ठीक है। और उसके बाद शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास कर देखें तो जन्म के समय उत्तेजना नामक संवेग होता है, उत्तेजित होते बच्चे, क्रोधित होते हैं बच्चे, ठीक है। तो पहली बात जन्म के समय कौन सा होगा, तो उत्तेजना, उत्तेजना नामक संवेग होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, देखिए जी वी वॉटसन क्या बोलते हैं, जन्म के समय बच्चे में तीन संवेग मुख्य रूप से होते हैं। देखिए अलग अलग शिक्षा शास्त्रियों, अलग अलग बाल विकास वेत्ताओं ने अलग अलग मत दिए हैं। सबसे पहले याद रखिएगा आपका उत्तेजना, दूसरे बात जी वी वॉटसन का अगर संवेग देखें तो जन्म के समय तीन संवेग कौन कौन सा, पहला क्रोध होगा, क्रोध सामान्य रूप से भी बताए थे। उसके अलावा कौन सा भय होगा और प्रेम होगा। क्रोध में वो बच्चा रोएगा, भय में भी रोएगा, और आपका प्रेम में क्या करेगा, मुस्कुराएगा, इतना ही उसको आता है, ठीक है, बोल तो पाएगा नहीं। तो याद रखिए ये तीनों संवेग उसमें मिलेंगे, ओके। तो तीन संवेग मिलेंगे। इसके अलावा चौदह प्रकार के संवेग किसने बताए हैं, तो विलियम मैकडूगल ने बताए हैं। इतना थोड़ा सा आपको याद रखना है। शैशवावस्था शिशु का व्यवहार जो है संवेगों की अभिव्यक्ति करता है, संवेग जो है वो पूरा पूरा वो दिखा देता है, और जैसा संवेग है वैसा दिखा देता है, ठीक है, छुपाता कुछ नहीं है, ठीक है। जन्म के समय संवेग तीव्र और नकारात्मक होते हैं। देखिए याद रखिएगा ये कैसे होंगे, नकारात्मक, और आगे चल के ये जो संवेग होते हैं कैसे हो जाते हैं, सकारात्मक हो जाते हैं, ठीक है। धीरे धीरे संवेग जो होते हैं कैसे हो जाते हैं, नकारात्मक, यानी उसको पसंद नहीं है तो नहीं है, ठीक है, नहीं है तो सीधा मना कर देगा, वो ये नहीं सोचेगा कि आप क्या सोचेंगे, ठीक है। बाद में धीरे धीरे जब जब बच्चा है तो फिर पता चलता है कि उससे बुरा लगेगा, तो फिर वो क्या करता है, उसको बदल देता है। तो संवेग नकारात्मक होते हैं, आगे चल के कैसे हो जाएंगे, तो सकारात्मक हो जाएंगे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ब्रिजेश ने क्या कहा, संवेग देखिए, एक होता है कष्ट, आनंद, ठीक है, उसे छह माह में एक और जन्म लेता है क्रोध, भय, अलग अलग मत है, आप चाहे तो इसको छोड़ भी सकते हैं। बारह महीने में क्या होगा, स्नेह और उल्लास नामक उसके पास आपका संवेग आ जाता है। बारहवें महीने में कौन सा आ जाएगा, स्नेह और उल्लास। एक पहले माह में आपका दो पहले दो संवेग आएंगे, कष्ट और आनंद, ये नहीं है। उसके बाद देखिए तीसरे माह में कौन सा आ जाएगा, क्रोध और भय और घृणा, ठीक। उसके बाद आपका बारहवें माह में क्या आएगा, स्नेह और उल्लास नामक आपका संवेग उसमें जागृत होता है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ तरह से शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास, ठीक। लास्ट देखते हैं सामाजिक जो विकास है इसमें कैसा होता है। तो देखिए जन्म के समय शिशु है सामाजिक रूप से तटस्थ होता है। <coughs> सामाजिक मतलब कहने का मतलब है इसमें इसको पता नहीं होता है कि कौन हमारे माँ है, कौन पिता है, कौन भाई है, कौन बंधु है, कौन चाचा है, कौन फूफा है, कुछ नहीं पता होता। सम, जो सामाजिक विकास है उस सामाजिक रूप से शून्य होता है, उसको कुछ जानकारी नहीं होती, ठीक, याद रखिएगा। पहले तीसरे महीने में वो माँ को पहचानने लगता है, तब उसका पहला सामाजिक विकास होता है। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि बच्चा कितने महीने में पहचानता है, तो तीन तीसरे महीने पहचानता है, माँ के चेहरे को पहचानने लगता है। और माँ कहने का मतलब ये सामाजिक नाम हम समाज ने दिया है, तो ये सामाजिक विकास उसका तीसरे महीने चालू होता है। और सबसे पहले किसको पहचानता है, माँ को पहचानता है। फिर चार महीने में, चौथे महीने में परिवार को देखकर हंसने लगता है, पहचान जाता है, यानी ठीक है, अपने लोगों को देखते हो बच्चों को जैसे कई लोग अपने पास लेते हैं रोने लगते हैं छोटे बच्चे, और वैसे ही मम्मी पास पापा फैमिली के पास जाते हैं चुप हो जाते हैं, वही वाली चीज़ है। सामाजिक विकास उसका हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। उसके अगले देखे पांच महीने देखे अपरिचय से डरता है, प्रेम क्रोध जगाता है, ठीक है, अपरिचय से डरेगा नहीं जाएगा, रोने लगेगा।
एक वर्ष में परिवार के साथ घुल मिल जाता है, अंतर करना सीख जाता है कि ये मेरे परिवार के लोग हैं, ये मेरे बाहर के लोग हैं, ये मेरे सगे संबंधी है, ये वाले नहीं है। तो एक महीने एक साल लगता है उसको। तीन वर्ष में उसका पड़ोसी साथ खेलता है। उसके बाद आपका चार वर्ष में विद्यालय आगमन होता है, औपचारिक शिक्षा जो है यहाँ से प्रारंभ हो जाती है। और औपचारिक शिक्षा प्रारंभ हो जाए यानी पूर्व वाला पूर्व पूर्व बाल्यावस्था स्टार्ट हो गई या बाल्यावस्था भी स्टार्ट हो गई बोलेंगे। तो बाल्यावस्था यहाँ से चालू हो जाती है पाँच से बारह, पाँच छः से बारह, या फिर इसको बोलते हैं पूर्व बाल्यावस्था, ठीक, पूर्व बाल्यावस्था। तो ये हमारा यहाँ तक आपका सामाजिक जीवन तक है। तो शैशवावस्था हमने देखा, सबसे पहले बाल विकास हमने स्टार्ट किया, बाल विकास में अभिवृद्धि और विकास देखा, साथ साथ शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, तीन अवस्थाएं होती हैं। बाल्यावस्था में हमने बालक का जन्म से लेकर आपका गर्भावस्था से लेकर उसका सामाजिक विकास, आपका संवेगात्मक विकास, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सभी चीज़ें पहलुओं पर चर्चा की। यहाँ से बहुत प्रश्न बनते हैं, अच्छे से आप नोट्स बना लीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे competition Community के वेबसाइट पर जाकर आप इस पीडीएफ को निःशुल्क आप प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए कोई भुगतान नहीं करना है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बाल्यावस्था और किशोरावस्था पर चर्चा करेंगे, फिर अगर सिमरन फायर्ड और आपका जो जीन पियाजे का संवेगात्मक विकास है उस पर फिर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।